बाबुलंद आवाज़ में और हर प्रकार के आड़े तिरछे प्रश्न उन्होंने पूछे। ये आसान नहीं होता, <laughs> बहुत कठिन होता है, और इतनी बड़ी शख्सियत जब सामने हो तो बहुत कठिन होता है। और इनके प्रश्न पूछने से जो आप लोगों के मन में चिंतन उत्पन्न हुआ और आपने प्रश्न पूछे तो आपको भी बहुत सारा साधुवाद।
आप लोगों के लिए एक बार जोरदार तालियां। बहुत ही शानदार ऑडियंस है, बहुत ही शानदार ऑडियंस।
बापू की हमेशा से ये आदत रही है और उससे मुझ जैसे न जाने कितने लोग बहुत प्रभावित रहे हैं कि वो बहुत संक्षिप्त उत्तर देते थे। अब ये सुनने वाले पर निर्भर करता है कि वह उत्तर की गहराई को कितना नाप सकते हैं। कभी चिट भी लिखते थे तो केवल एक लाइन लिखते थे और बाकी सारी बात आंखों से वो कह देते थे। सुनने वाले समझ जाते थे या पढ़ने वाले समझ जाते थे और सत्ता का कार्य उसी आंख के इशारे से आगे बढ़ जाता था। आज भी बापू ने जो प्रश्नों के उत्तर दिए, चाहे राजनीति हो चाहे अर्थव्यवस्था हो, उन्होंने स्व केंद्रित उत्तर दिए, यानी स्व स्वयं पर केंद्रित, मनुष्य की आत्मा को झकझोरने का जो अनुपम प्रयत्न उन्होंने यहाँ किया वो हमको मार्ग दिखाएगा। हमारा मार्ग प्रशस्त होगा, हमारा आपका मार्ग प्रशस्त होगा तो राष्ट्र का मार्ग प्रशस्त होगा। ऐसे ही धीरे धीरे कारवां जुड़ता है और बड़े परिवर्तन होते हैं। तो बापू को मैं प्रणाम करता हूँ, प्रवीण जी को बहुत सारा साधुवाद।
बापू एक लाइन में कार्यक्रम का समापन होगा और मुझे लगता है कि वो सब लोग कहेंगे, जो जिनकी शिकायतें हैं वो भी कहेंगे। बापू आप हमारे हीरो थे, आप हमारे हीरो हैं और आप हमारे हीरो रहेंगे। बापू बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार जोर से जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। और बापू के लिए एक बार फिर जोरदार तालियां। बहुत बहुत धन्यवाद जज साहब आपका।
लाजवाब, अद्भुत, शानदार, बाकमाल, जोरदार तालियां एक बार फिर से हाथ उठा करके। कमाल किया है वाकई। और ये देखिए, किसी भी कलाकार की सफलता सबसे बड़ी इस बात में है कि जो किरदार उन्हें दिया जाए वो वही लगने लग जाए। हम भूल ही गए सभी कि ये बापू नहीं है और हम उनसे वही सवाल कर रहे हैं जो हम बापू से पूछना चाहते हैं। मैं यूं कहूंगी कि ये अद्भुत पेशकश रही, लाजवाब पेशकश रही, लेकिन बाकी बातें बाद में करेंगे। एक भाई साहब हमारे पास आए हैं और उनकी बड़ी <laughs> परेशानी है एक कि UP four fourteen D B eight thousand one ये नंबर जिस गाड़ी का है, गाड़ी हटा लें, ये आवाज़ ज़्यादा अच्छे से आई। दोबारा बताती हूँ, UP fourteen D B eight thousand one, ये नंबर जिनका भी है गाड़ी का, वो गाड़ी बीच रास्ते में अड़ रही है, दिक्कत कर रही है, वो गाड़ी हटा लें एक बार। तो वाकई आज जो है ये वाली पेशकश जो रही, विशेष आकर्षण आज के कार्यक्रम विशेष था ये आप सभी के लिए, जनता की अदालत। और डॉक्टर प्रवीण तिवारी जी ने लाजवाब सवाल किए, बेहतरीन सवाल किए, वही कुलबुलाहटें जो हमारे जहन में अक्सर होती हैं। और महात्मा जानी जी ने <laughs> जी हाँ, महात्मा जानी जी ने इतनी खूबसूरती से, क्योंकि ये वो सिर्फ किरदार करते नहीं हैं गाँधी जी का, ये उस किरदार को जीते हैं और इस हद तक जीते हैं कि वो उनके भीतर जो है रच बस चुका है और गाँधी जी से संबंधित किसी भी बात का जवाब देने में ये सक्षम है। ये उनकी उस साधना का प्रतिफलन है कि इस किरदार को इतने लंबे अरसे तक इन्होंने जिया है। वाकई सलाम बनता है। मैं एक बार पुनः जोरदार तालियां चाहूँगी। और जज की कुर्सी पर निश्चित तौर पर आदरणीय पवन सर ही हो सकते हैं <laughs> और वो भी इतने वो उद्वेलित हो गए थे कि एक सवाल उनके भी जहन में आया। कमाल का मंचन, कमाल की पेशकश और ऐसे आयोजन ही हमें जो है आगे की ओर अग्रसर करते हैं। और जी वो गाड़ी की अनाउंसमेंट हुई थी, कोई प्लीज उठ जाएं, क्या पता बाहर चले गए हो सर। यूपी फोर्टीन डीबी एट थाउजेंड वन जिनका नंबर है गाड़ी का, वो गाड़ी को हटा लें रास्ते से। हाँ जी, हट गई है जी। तो अब जो है जिन्होंने, अ, जनता की अदालत लगाई, उन दोनों शख्सियतों को हम जो है सम्मानित करना चाहेंगे utthan samiti की ओर से। और इसके लिए मैं आमंत्रण देना चाहूँगी, सम्मानित करने के लिए आ जाएं। कमलकांत शर्मा जी आ जाएं, आरसी माथुर जी आ जाएं, मनोज्ञा सिंह चंदल जी आ जाएं। आप सब मंच पर आ जाएं और ये बाकमाल पेशकश हम सभी के सामने रखने वाली इन दोनों विभूतियों का सम्मान utthan samiti की ओर से किया जा रहा है। मनोज त्यागी जी आ जाएं, बीएम पंचौरी जी आ जाएं, बीएम पचौरी जी, अनिल भटनागर जी आ जाएं।
ये एक नवीन प्रयोग लगा मुझे। आ, नाटक और थिएटर हम अक्सर देखते रहते हैं और उसमें अगर इस तरह के मंचन, ये प्रयास अगर किए जाएं, बहुत सारी थिएटर जैसी संस्थाओं से मैं जुड़ी भी हूँ और मेरा उनको ये सुझाव रहेगा कि इससे क्या होगा कि एक पारदर्शिता आएगी। जो हम सोशल मीडिया के माध्यम से कुछ भी सुन ले लेते हैं, कुछ भी जान लेते हैं और उसे ही सत्य मान लेते हैं, तो हमारे उस झूठ का पर्दा हटेगा, सच से सामना होगा। और ये बहुत कमाल का प्रयास मुझे लगा। आज हम जितने लोग घर वापस लौटेंगे, यकीनी तौर पर बहुत सारी नई चीज़ों से अवगत होकर के लौटेंगे। इतिहास को हम, बिल्कुल सही बात कही थी प्रवीण जी ने कि इतिहास बार-बार भी लिखा जाता है, इतिहास बदल भी दिया जाता है, इतिहास में फेरबदल भी होते हैं। ज़रूरत यह है कि हम कितनी बारीक नज़र से चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं, पढ़ने और जानने की कोशिश करते हैं। तो यूं ही आंख मूंद कर विश्वास कर लेना जो होता है वो दिग्भ्रमित करता है। सत्य को खोज की ज़रूरत होती है, सत्य को बारीकी से खोजिए। शास्त्री नगर व्यापार मंडल जी, व्यापार मंडल के अध्यक्ष जो हैं अवधेश कुमार जी और चेयर, चेयरमैन संग्राम सिंह जी हमारे बीच आ गए हैं, उनका भी हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है, जोरदार तालियां उनके लिए। हमारे सभी गणमान्य व्यक्ति तो एक एक कर हमसे जुड़ते जा रहे हैं और जब जोरदार तालियों की बात होती है तो तालियां जोरदार होती ही नहीं हैं और उसका एक ही कारण है कि कार्यक्रम में आप इतना डूब जाते हैं, इतना डूब जाते हैं कि उबर ही नहीं पाते। लेकिन उबर आइए। मुझे किन्हीं शायर की वो पंक्तियां याद आ रही हैं कि ए रहबर मुल्क के कौम ज़रा आंखें तो उठा, नज़रें तो मिला, कुछ हम भी सुने हमको भी बता, ये किसका लहू है, कौन मरा। कौन सा जज्बा था जिससे फरसूदा निज़ाम में दिस्त हिला, झुलसे हुए वीरां गुलशन में ही कास उम्मीद का फूल खिला, फौजों का लहू जनता से मिला, जनता का लहू फौजों से मिला। ए रहबर मुल्क के कौम ज़रा आंखें तो उठा, नज़रें तो मिला, कुछ हम भी सुने हमको भी बता, ये किसका लहू है, कौन मरा। बहुत शुक्रिया। कौन सा जज्बा था जिस, हाँ वो दोबारा रिपीट हो गई है, लेकिन हम आगे बढ़ते हैं। कौम वतन की जय गाकर मरते हुए राही गुंडे थे, जो देश का परचम लेके उठे वो शौक सिपाही गुंडे थे, जो वारे गुलामी सह न सके वो मुजरिम शाही गुंडे थे। है रहबरे मुल्क के कौम ज़रा आंखें तो उठा, नज़रें तो मिला, कुछ हम भी सुने हमको भी बताइए किसका लहू है, कौन मरा। तो कितना लहू बहा है इस कौमे वतन को आज़ाद करने में, कितनी कुर्बानियां दी गई हैं, ये जो है बहुत बारीकी से अध्ययन करने की चीज़ें हैं। आप किसी की भी शहादत को यूं ही न नकारिए।
फकीर होना आसान नहीं होता, गांधी होना आसान नहीं होता। कौन रह पाता है इस फकीरी के साथ? मैंने कहा था कि दीक्षित दनकौरी जी की पंक्तियां हैं कि अलग ही मज़ा है फकीरी का अपना, न खाने की चिंता न पाने का डर है, अलग ही मज़ा है फकीरी का अपना। तो ये फकीरी जिन्होंने जी, महात्मा जानी जी ने जो कमाल किया। अभी भी मुझे तो यूं ही लग रहा है कि बापू चल रहे हैं। और हमारा देश तो वो देश है जो रामायण देख करके अरुण गोविल जी के पांव छूने लग जाता है। <laughs> तो हम ऐसे देश के वासी हैं, हमें बिल्कुल अनुभूत हो रहा है कि गाँधी जी हैं। मैं समझ पा रही थी आपकी भावनाओं को, जज्बातों को, कि यूं लग रहा था आज गांधी ने छोड़ना नहीं भाई, आज तो सारे सवाल करेंगे। <laughs> तो लेकिन अच्छी बात है, ये विचार विमर्श जो है हमारे जहन की खिड़कियों को खोलता है। ये विचार विमर्श हमारे बंद दरवाजों को, उठिए नहीं, उठिए नहीं, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, बहुत कुछ बाकी है, बहुत कुछ कमाल और धमाल होने वाला है। अभी बैठे रहिए बाहर, वैसे, वैसे भी बारिश हो रही है, आप जा नहीं पाएंगे अभी, और अब हम जाने भी नहीं देंगे आपको। कमाल कमाल परफॉर्मेंसेज आने वाली हैं अभी। तो उस माया जाल से बाहर आते हैं जो ये कमाल की ना, का नाट्य, नाट्य पेशकश हमने देखी, नाट्य प्रस्तुति, उससे थोड़ा सा बाहर की तरफ आते हैं और अब।